दुनिया में खूप चर्चा हो रही है इस दिमाग और दिल की जद्दो जहद पर मगर आप जैसा सोचते हैं वैसा ही महसूस करते हैं और जिस तरह आप महसूस करते हैं उसी तरह आप सोचते हैं अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग चीजें पहले आती हैं आज शिक्षा की प्रकृती के कारण अधिकांच लोगों के लिए उनके विचार उनकी भावनाओं से पहले आते हैं मगर फिर भी ऐसे लोगों की काफी तादाद है जिनकी भावनाग उनके विचारों से आगे चलती हैं सुनाक्षी ये पूछ रही हैं कि कुछ स्थितियों में आप नहीं होना चाहते, मगर भावनाएं उल्जी होती हैं, इसलिए विचार बार-बार वहां जाते हैं, आप अंजाने में उस दिशा में चलते रहते हैं, आपको ये समझना होगा कि विचार फुर्तीले होते हैं, आज मेरे विचार कहते हैं कि ये सबसे अच्छी इंसान है, कल अगर वो कुछ ऐसा करती है जो मुझे नहीं पसंद, तो तुरंद मेरे विचार कहेंगे कि वो अच्छी नहीं हैं, लेकिन अगर मेरी भावनाएं इस अच्छे इंसान के साथ जुड़ गई हैं, भावनाएं उतनी फुर्तीली नहीं होती, वो इतनी जल्दी नहीं पलट सकती, वो थोड़ी रसीली होती हैं, उन्हें समय लगता है, इस बीच आप परिशान होते हैं, क्योंकि विचार कहते हैं कि ये ठीक नहीं है, मगर भावनाएं अभी भी उल्जी होती हैं, मैं इसके बारे में क्या करूँ? अपनी भावनाओं या विचारों को काबू में करने की कोशिश न करें, क्योंकि आपके दिमाग की प्रकृती ऐसी है, कि मैं इस आदमी के बारे में नहीं सोचना चाहता, यानि मैं अपना बाकी जीवन उसी आदमी के बारे में सोचने वाला हूं। जब मजबूरन विचार और भावनाएं मन में आते हैं, तो आपको सबसे पहले ये करना चाहिए, कि आपको उन्हें बस उस तरह देखना चाहिए, जैसे वो हैं, आप उनका विरोध मत कीजिए, आप जैसे ही विरोध करेंगे, वो कई गुना बढ़ जाएंगे। इस मन में घटाव और भाग नहीं होता, बस जोड और गुना होता है, तो आपको क्या करना चाहिए, पहली चीज है, इतना समझिए, कि विचार और भावनाएं, बस पहले से मौझूद डेटा का री साइकल है, ये आपकी यादें हैं, बात बस इतनी हैं, कि यादाश्ट की थोड़ी गंद होती है, वो गंद आती रहती है, आपको उसे उसी तरह देखना है, उससे थोड़ी दूरी रखते हुए, जैसे, आप किसी ट्रैफिक जैम में फसे हैं, आप एरपोर्ट जा रहे थे, आप ट्रैफिक जैम में फस गए, आपको कितनी घवराहाट और परिशानी हुई, किसी तरह आप वहाँ पहुँचे और हवाई जाहाज में चड़कर उड़ गए, उपर से जब आपने नीचे देखा, तो ट्रैफिक जैम कितना अच्छा लग रहा था, सिर्फ इसलिए, क्योंकि थोड़ी दूरी है, वही ट्रैफिक जैम, मगर एक दूरी होने के कारण, अचानक सारी परिशानी खत्म हो गई, इसी तरह आपके विचार और भावनाओं के साथ भी, बस थोड़ा सा अभ्यास कीजे, थोड़ी दूरी स्थापित करने के लिए, अपनी शारिरिक प्रक्रियाओं के साथ, अपनी मानसिक प्रक्रियाओं के साथ, लेकिन अगर आप कुछ खास विचारों और भावनाओं को संभालने की कोशिश करेंगे, तो वो हजार गुना बढ़ जाएंगे.